हॉबीज़ की अगर हम बात करें तो ऑफकोर्स वीडियो गेमिंग तो मुझे पसंद है ही, साथ में मैं एक्शन फिगर कलेक्टिंग भी करता हूँ, लेकिन इस सबसे हटके मुझे रीडिंग भी पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है और ऑलमोस्ट हर तरह की। Be it a book like this W W WrestleMania मतलब ये किसको नहीं पसंद यार अंडरटेकर की स्ट्रीक का टूट जाना Rock versus Cena you know once in a lifetime वाले मोमेंट्स फिर द वॉकिंग डेड ये सिर्फ़ एक फिनोमिनल कॉमिक बुक सीरीज़ ही नहीं है, बल्कि एक कमाल का टीवी शो भी है। फिर इसी पे बेस्ड एक टेल की बहुत ही ज़बरदस्त गेम भी आई थी, जो यकीनन आप सब ओजी गेमर्स ने खेली होगी और एंड पे रोना भी आया होगा। फिर सुपर हीरोज हैं जो दुनिया के सबसे ज़्यादा सेलिब्रेटेड आइकॉन्स हैं, इसके अंदर Green Lantern Spiderman Ghost Rider Superman and what not ये एक ऐसी थीम और चीज़ है जो ऑलमोस्ट सब पे ना ज़िंदगी में एक ना एक दफ़ा इसका फेज ज़रूर आता है। मोर अबाउट कॉमिक बुक्स जो मेरी अल्टीमेट पसंद है ना, वो है हार्वी हॉरर सीरीज़ ये 1950s की सबसे बेस्ट हॉरर स्टोरीज की मॉडर्न कॉम्पाइलेशन है। एक अकेली सीरीज़ ने countless horror movies TV series और पता नहीं क्या क्या नहीं इंस्पायर किया। कह सकते हैं कि जितनी मुझे गेम्स खेलना या वीडियोस बनाना पसंद है ना, उतना ही कॉमिक्स पढ़ना पसंद। Sometimes it's just good to kick back relax and enjoy बंदा तंग आ जाता है एक ही चीज़ कर करके। और अब हम जिन टाइम्स में रह रहे हैं, वहाँ ये भी नहीं ज़रूरी कि आपको ऑल द वे अपने घर से किसी बुक स्टोर पर जाना पड़ता है, वहाँ पे खुद ढूंढ के कॉमिक बुक को। अब तो आप पूरी पूरी किताब को डाउनलोड करके अपने फ़ोन या टैबलेट पे पढ़ सकते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है उसमें उतना मज़ा नहीं। लेकिन अगर डिजिटली कुछ पढ़ने की हम बात करें ना तो विजुअल नॉवेल्स और kinetic नॉवेल्स एक ऐसी चीज़ है जिसको बाज़ दफ़ा लोग गेम भी बोल देते हैं, उसका मज़ा अलग है। मैं आपसे कुछ एग्जाम्पल शेयर करता हूँ कि मुझे सबसे ज़्यादा उसमें से कौन सी पसंद है। मव लव फ्रेंचाइज इसका नाम भी एक तो बड़े मज़े का है और इसका काफ़ी बड़ा सीन है। बेसिकली ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है और मव लव की साइड स्टोरीज पर एनिमे भी बन चुकी है। इसकी मेन स्टोरी जो विजुअल नॉवल है, वो कुछ ऐसी है कि एक रोमांटिक कॉमेडी वाली फील से ये शुरू होता है और फिर एंड ऑफ़ द वर्ल्ड तक बात चली जाती है और ये खूब एक्शन पैक्ड बेसिकली ये एक ऐसा जानरा है, इसमें पता नहीं चलता कब ए टू जी कब हालात जो है ना ऊपर नीचे एकदम हो जाते हैं। It's actually very fun putting all of this aside अगर मैं आप लोगों को ये बताऊँ कि पाकिस्तान से भी एक स्टूडियो ने विजुअल नॉवल गेम बनाई हुई है दैट टू बड़े मज़े की तो आपको यकीन नहीं आएगा, क्योंकि मुझे खुद भी नहीं आ रहा था। मेटल साइन एक एनजीओ है जो पाकिस्तान में आर्ट्स और कल्चर को प्रमोट करते हैं और उन्होंने PROJECT VENUS के नाम से एक बड़ी ही कमाल की विजुअल नॉवल गेम बनाई। और अगर मैं थोड़ा सा आपको कॉन्टेक्स्ट दूँ तो आप लोगों ने सोहेल भाई के साथ मेरा एक पॉडकास्ट एपिसोड भी देखा होगा, वो इस गेम के लीड इंजीनियर हैं। And also the best part is कि आप इसको अभी राइट अवे खेल सकते हैं, मैंने लिंक नीचे दिया हुआ है। ये फ्री है टोटली ना कोई पीसी के स्पेक्स ज़्यादा होने चाहिए। मैंने खेला है काफ़ी ज़्यादा और इस पॉइंट पर जिधर मैं अभी हूँ गेम के अंदर मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा है it's actually pretty cool thing knowing कि वो पाकिस्तान से और अपने कल्चर का एसेंस उसके अंदर देखना, ये तो हमेशा से ही ना एक फन चीज़ होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे अपने PROJECT VENUS पे फर्स्ट इंप्रेशन शेयर करूँगा। ये बाय द वे रिव्यू नहीं है, वो अभी आना है। PROJECT VENUS के अर्ली एक्सेस प्ले थ्रू पे मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ और जो कि ये kinetic नॉवल है तो मैंने पहले से ही एक्सपेक्ट कर लिया था कि नरेशन हैवी सीन ज़्यादा होगा यूजुअल गेम्स वाला गेम प्ले टाइप का सीन यहाँ पे नहीं होगा। और अगर नरेशन हैवी कोई चीज़ हो तो उसके लिए मेरे ख्याल में बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि स्टोरी काफ़ी ग्रिपिंग और एंगेजिंग होनी चाहिए ताकि जो प्लेयर है वो बोर होकर बैकआउट ना कर जाए। इवन दो मैं खुद बहुत डीपली इन्वॉल्व नहीं हुआ हुआ इस यानरा के अंदर, मैं बस बहुत कम हैंडफुल विजुअल नॉवेल्स पढ़े हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया। मेरे फर्स्ट प्ले थ्रू में आर्ट और इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना और कोहिसिवनेस, उससे मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड। अब तक मैंने जितना ये खेला यहाँ पे प्लॉट के लिहाज से काफ़ी इंगेजिंग हो गया, स्पेशली उन लोगों के लिए जो साउथ एशिया रीजन के हैं, सब कॉन्टिनेंट से, पाकिस्तान है, इंडिया है, बांग्लादेश है, चाइना है। और अगर आप यहाँ से बिलोंग नहीं भी करते या यहाँ पे नहीं भी रहते, आपका सिर्फ इंटरेस्ट है और you're aware of the history and culture of the region, तब भी आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। PROJECT VENUS अब तक मेरे लिए काफ़ी इंट्रीगिंग टेक है on an alternative reality in a science fiction setting, और मुझे इंतजार है to see how it all comes together in the end, किस तरह लूज एंड्स टाई होते हैं और कंक्लूजन क्या है स्टोरी का, क्योंकि स्टोरी इटसेल्फ जो है ना वो बड़ी लेयर्ड है और बड़े ही मजे की है, ग्रिपी है। मतलब आपको एक अर्ज और एक किक सी आती है, यार मैंने बस देखना है कि अगले सीन में क्या होता है। सो एज आई सेड कि ये मेरा अभी फुल रिव्यू नहीं है, ये मेरे सिर्फ फर्स्ट इंप्रेशन है, तो आज के लिए सिर्फ हम इतनी ही बात करेंगे। बाय द वे अगेन मैं भी रिकमेंड करूंगा कि जब तक मैं इसका फुल रिव्यू निकालता हूँ आप लोग भी एक दफ़ा PROJECT VENUS खेल लें। हमारे अपने पाकिस्तानी टैलेंट से ही ये गेम बनी हुई है एंड यू नो सोहेल भाई is done a great job, और इनफैक्ट पूरा मेटल साइन जो है उनका ये पूरा प्रोजेक्ट, uh, PROJECT VENUS ये बड़ा पैशनेट किस्म का सीन है। मेरा अपना पर्सनल इंटरेस्ट है इस पर और मुझे काफ़ी अच्छी लगी ये बात। So I hope you guys enjoyed the video. मैंने कुछ आप लोगों को रिकमेंड भी किए visual novels, be sure to check them out as well. और it's always good to try out new genres. एक चीज़ तो हम करते ही रहते हैं हमेशा से, तो कभी ज़रा अपने कंफर्ट जोन से स्टेप आउट करके नई नई चीज़ें भी चेक करनी चाहिए। मुझे भी यही कहा गया था and it actually turned out to be fun. So I see you guys again in the next one इंशाल्लाह। अपना खूब ख्याल रखें एंड या Buntoo Cage सेइंग अल्लाह हाफिज़।